दोस्तों यहाँ पर आप साइड में देख सकते हो principal xyz के नाम से चैनल है जिनके 38 लाख सब्सक्राइबर है। ये कुछ इस तरह के अपने शॉर्ट वीडियोस को क्रिएट करते हैं।
मैं मोबाइल हूँ, मैं लैपटॉप हूँ, मेरा आविष्कार उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था।
सिंपल सा कुछ नहीं करना है मेरे दोस्त, आप इस तरह के जो शॉर्ट वीडियोस है वो पाँच मिनटों के अंदर क्रिएट कर सकते हो।
तो वही मेरा।
कुछ आपको फुटेज लेना है और उस पर अपना जो कंपेयर वीडियोस क्रिएट करना है वर्सेस वीडियोस। एग्जाम्पल के तौर पर आप एक मोबाइल ले लो, एक कंप्यूटर ले लो और उस पर अपना वीडियोज़ क्रिएट कर दो। ये अगर आप इस तरह के शॉर्ट वीडियोज़ क्रिएट करते हो ना तो आपको कोई भी कॉपीराइट वाले जो प्रॉब्लम है या चैनल मोनेटाइज करते वक्त प्रॉब्लम नहीं देखने के लिए मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका ओरिजिनल ऑडियो होने वाला है, वॉइस होने वाली है और आप सिंपल सा कुछ बस फुटेज लेने वाले हो। फुटेज आप कहाँ से ले सकते हो, क्रोम से भी ले सकते हो या पिक्साबे से भी कुछ फुटेज ले सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पर मैं अपना जो शॉर्ट वीडियोस है वो मोबाइल और कंप्यूटर के बीच में बनाने वाला हूँ, तो मैं पिक्साबे पे जाऊँगा और वहाँ पर जैसे आप मोबाइल लिखकर सर्च करते हो आपको नीचे बहुत सारी फुटेज देखने के लिए मिल जाएंगी जो कि बिना किसी कॉपीराइट वाली फुटेज होती है। तो उसे डाउनलोड कर लेना है अपनी वीडियोज़ के लिए। तो मैं यहाँ से मोबाइल वाली जो फुटेज है वो डाउनलोड कर लूँगा। कंप्यूटर वाली कुछ फोटोज़ चाहिए तो सिंपल से ऊपर कंप्यूटर लिखकर सर्च कर दूंगा, आपको नीचे बहुत सारे कंप्यूटर और लैपटॉप की फुटेज देखने के लिए मिल जाएंगी। तो हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। डाउनलोड करने के बाद अब हम चलेंगे पिक्सा लैब में। और हाँ दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मेरे कोई ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है। तो आपसे बहुत ही उम्मीद है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाओगे। सामने आप देख सकते हो मैंने पिक्सा लैब को ओपन कर दिया। सबसे पहले हम इस टेक्स्ट को डिलीट करने वाले हैं, तो ऊपर आपको डिलीट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ से हम इसे डिलीट कर देंगे। ऊपर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, नीचे आपको इमेज साइज वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर कस्टम पर नीचे आपको कुछ अंक दर्ज करने हैं, तो यहाँ पर हम एक जीरो अस्सी दर्ज करेंगे और यहाँ पर उन्नीस सौ बीस, तो यहाँ पर मैंने ओके कर दिया। तो यहाँ पर हमारा जो रेशियो है वो 90.16 वाला हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ बीच में आपको बेंजीन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, एक शेप को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर फिलहाल मैंने एक शेप को सिलेक्ट कर लिया है और ऐसे उंगली की मदद से यहाँ पर एक स्ट्रक्चर इसका जो शेप है वो क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह आपको उंगली की मदद से क्रिएट कर लेना है और यहाँ पर ऊपर अच्छे ले सॉरी ऊपर अच्छे से ले जाकर प्लेस कर देना है। फिर इसी को हम कॉपी कर लेंगे। तो एक बार ऊपर आपको क्लिक करना है, जो भी आपने शेप सिलेक्ट किया है नीचे कॉपी वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, सामने आप देख सकते हो जो हमारा शेप है एक और कॉपी बन चुका है। इसे नीचे लाकर अच्छे से प्लेस कर देंगे। अब यहाँ पर एक पाई ऐड करने वाले हैं, तो इसके लिए आपको फिर से शेप वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक हम पाई का स्ट्रक्चर क्रिएट कर लेंगे। तो सामने आप देख सकते हो कुछ इस तरह आपको एक पाई क्रिएट कर लेना है। इस साइन पर क्लिक करेंगे, इसे हम बैक कर देंगे, मतलब ये जो हमारा शेप है इसे बैक सेंड कर देंगे। तो यहाँ से मैं बैक वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, ये आप देख सकते हो, और इसे बीच में अच्छे से प्लेस कर देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपके आपने जिस भी पिक्चर पर अपना जो शॉर्ट वीडियोस क्रिएट करना है उन सारे पिक्चर को यहाँ पर ऐड करना है। तो यहाँ पर आपको प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, गैलरी से मैं उन सारे जो फोटोज़ है उसे ऐड करना स्टार्ट कर दूंगा। तो सबसे पहले मैं लैपटॉप वाली जो फोटोज़ है उसे ऐड करने वाला हूँ। तो हमारा लैपटॉप वाला जो फोटोज़ है मैं सिलेक्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर मैंने लैपटॉप वाले फोटोज़ को सिलेक्ट कर लिया है, साइन पर क्लिक करूँगा और इसे थोड़ा सा छोटा कर दूंगा और यहाँ पर लाकर प्लेस कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फिलहाल जो हमने बीच में पाई ऐड किया है इसका हम कलर चेंज कर लेंगे। तो एक बार आपको यहाँ पर टैप करना है, कलर वाले ऑप्शन पर चले जाना है, यहाँ से इनेबल कर देना है। तो यहाँ से आप कोई भी कलर सिलेक्ट कर सकते हो।
एग्जाम्पल के तौर पर मैं ये कलर सिलेक्ट कर लूँगा या रेड ही रहने दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको क्या करना है, ये जो हमने अभी जो लैपटॉप वाली पिक्चर ऐड किया है यहाँ पर आपको एक बार क्लिक करना है और इसका जो स्ट्रोक है यहाँ पर ये वाला ऑप्शन इसको इनेबल कर देना है। तो यहाँ पर मैंने इनेबल कर दिया और इसे फोर परसेंट रख देना है। तो कुछ इस तरह आप देख सकते हो। और इसे भी हम बैक सेंड करने वाले हैं। तो यहाँ नीचे आपको टू बैक वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ से मैंने थोड़ा सा बैक सेंड कर देना है और यहाँ पर अच्छे से हम प्लेस कर देंगे। अब इसी तरह और भी सारे पिक्चर को हम यहाँ पर ऐड करने वाले हैं, जैसे हमने इसे ऐड किया है और इसे जैसे बैक सेंड किया ऐसे और भी पिक्चर ऐड करेंगे और उसे बैक ही सेंड करेंगे। फिर गैलरी पर मैं क्लिक करूंगा और दूसरा वाला जो पिक्चर है उसे सिलेक्ट कर लूँगा, मतलब ऐड कर लूँगा। तो सामने आप देख सकते हो मैंने दूसरी वाली पिक्चर को भी ऐड कर दिया। साइन पर मैं क्लिक करूंगा और इसका जो साइज है वो थोड़ा छोटा कर लेंगे। छोटा करने के बाद यहाँ पर अच्छे से प्लेस कर देंगे, थोड़ा सा और जूम करेंगे और इसे बैक कर देंगे, टू बैक। तो नीचे आपको टू बैक वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर मैंने टू बैक कर दिया और थोड़ा सा और इसका साइज बड़ा कर लेंगे। अब फिर से इसका जो स्टॉक है यहाँ पर नीचे इसको इनेबल कर देंगे और फोर परसेंट रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने फोर परसेंट रख लिया। ऐसे आपको बारी बारी सारे पिक्चर को ऐड कर लेना है। तो मैं सारे पिक्चर को ऐड करके फाइनल दिखाता हूँ। तो सामने आप देख सकते हो मैंने बारी बारी सारे पिक्चर को ऐड कर दिया है। तीन पिक्चर इस तरफ हैं जो लैपटॉप वाले हैं और तीन पिक्चर इस तरफ हैं जो फ़ोन वाले हैं। तो अब आपको क्या करना है, ऊपर वाला जो शेप है इस पर आपको क्लिक कर देना है और इसका शैडो इनेबल कर देना है। तो मैं इसका जो शैडो है उसे इनेबल कर दूंगा और नीचे वाला जो शेप है इसका भी हम शैडो इनेबल कर देंगे। तो मैंने इसका भी शैडो इनेबल कर दिया। बीच में जो हमारा पाई है इसका भी शैडो इनेबल कर देना है। तो मैंने इसका भी साइड जो शैडो है उसे इनेबल कर दिया है। अब आपको क्या करना है, इस पिक्चर को हमें ट्रांसपेरेंट में एक्सपोर्ट करना है। तो यहाँ पर बेंजीन के साइड में आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है ट्रांसपेरेंट वाला, यहाँ पर आप देख सकते हो ये ट्रांसपेरेंट हो चुका है। अब इसे हम अपने गैलरी में यहाँ से सेव कर लेंगे। तो यहाँ से मैं इसे कस्टम के नीचे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है अल्ट्रा वाला, इस पर क्लिक करेंगे और अपने गैलरी में सेव कर लेंगे। पिक्सल में बनाए हुए फुटेज को अपने गैलरी में सेव करने के बाद अब आपको क्या करना है, अपने वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको कुछ वीडियो क्लिप चाहिए, जैसे vs वाली वीडियो क्लिप चाहिए। तो क्या करना है, आपको सिंपल सा यूट्यूब पर चले जाना, ऊपर सर्च बॉक्स में लिखना है वर्सेस ग्रीन बैकग्राउंड। ऐसे लिखकर जैसे सर्च करोगे नीचे आपको बहुत सारी जो ग्रीन बैकग्राउंड वाली वीडियोस क्लिप देखने के लिए मिल जाएंगी वर्सेस वाली। तो सिंपल सा उसका लिंक शेयर करना है, कॉपी करके क्रोम पर जाना है, यूट्यूब वीडियो डाउनलोडर लेकर सर्च करके नीचे लिंक को पेस्ट करके डाउनलोड कर लेना है। और मुझे एक टाल्किंग माउथ वाला भी वीडियो क्लिप चाहिए तो मैं टाल्किंग माउथ ग्रीन बैकग्राउंड लिखकर सर्च कर दूंगा, आपको बहुत सारी वीडियो क्लिप देखने के लिए मिल जाएंगी। तो इसे भी हम डाउनलोड कर लेंगे अपने वीडियो के लिए। तो दोस्तों हम अपने वीडियो को कैपकट ऐप में एडिट करने वाले हैं। सामने आप देख सकते हो न्यू प्रोजेक्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और सबसे पहले आप एक आरजीबी लाइट वाली वीडियो क्लिप डाउनलोड कर लीजिएगा, नाइनटी पॉइंट सिक्सटीन वाला। फिलहाल मैंने डाउनलोड करके रखा है तो मैं ऐड कर लूँगा। तो सामने आप देख सकते हो मैंने आरजीबी वाली वीडियो क्लिप ऐड कर दिया है। अब आपको क्या करना है, आपने जो भी पिक्सल ऐप से पिक्चर क्रिएट किया है अपना यहाँ पर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पर नीचे आपको ओवरले वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, ऐड ओवरले पर क्लिक करना है और मैं उस पिक्चर को ऐड कर लूँगा।
तो दोस्तों मैंने पिक्सल लैब वाला अभी फुटेज ऐड कर दिया है। सिंपल सा थोड़ा सा हम इसे जूम कर लेंगे, दो उंगली की मदद से ऐसे थोड़ा सा जूम कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं अच्छे से प्लेस कर दूंगा। अब क्या करना है, जो नीचे वाला हमारा क्लिप है, जो पिक्सल लैब वाला फोटोज क्लिप है, इसको थोड़ा सा हम ऐसे इंक्रीज करते हुए लेकर वीडियो के एंड तक चले जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने लेकर आ गया, दस या पंद्रह सेकेंड का भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब यहाँ पर हम ऊपर और नीचे टेक्स्ट ऐड करने वाले हैं। जिस साइड में मोबाइल है उस साइड में हम मोबाइल लिखेंगे, दूसरे साइड में लैपटॉप है तो ऊपर लैपटॉप लिख देंगे। तो नीचे आपको टेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, ऐड टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं मोबाइल लिख लूँगा। यहाँ पर मैंने मोबाइल लिख दिया। नीचे आपको फॉन्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सामने आप देख सकते हो जहाँ पर मैंने एक फॉन्ट को सिलेक्ट कर दिया है। इसके बगल में आपको एक इफेक्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, स्टाइल के बगल में जो है। और यहाँ पर आपको साइड में चले जाना है येलो वाले इफेक्ट पे। तो यहाँ पर मैं येलो वाले इफेक्ट पर आ गया हूँ। यहाँ पर मैं एक इफेक्ट को सिलेक्ट कर लूँगा। सामने आप देख सकते हो मैंने एक इफेक्ट को सिलेक्ट कर दिया है और इसे ऊपर अच्छे से प्लेस हम कर देंगे। तो मैं इसे अच्छे से प्लेस कर लूँगा। मैंने मोबाइल वाले टैक्स को अच्छे से प्लेस कर दिया है। अब यहाँ पर हम लैपटॉप भी लिखने वाले हैं, जहाँ पर जिस साइड में लैपटॉप है तो डबल टैप करेंगे, यहाँ से फिर लैपटॉप मैं लिख लूँगा। तो मैंने लैपटॉप लिख दिया है और इसे भी अच्छे से साइड में प्लेस कर देंगे। और बीच में हम वर्सेस वाले जो इमोजी है उसे ऐड करने वाले हैं। तो मैंने डाउनलोड करके रखा है तो मैं उसे भी ऐड कर लूँगा। फिर से मैं ओवरले वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर बैक जाऊँगा और यहाँ पर ओवरले वाले ऑप्शन पर क्लिक करूँगा और उस क्लिप को ऐड कर लूँगा। तो सामने आप देख सकते हो मैंने वर्सेस वाली भी वीडियो क्लिप को ऐड कर दिया है जो कि ग्रीन बैकग्राउंड में है। तो क्या करना है आपको, यहाँ पर एक आपको ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है नीचे कटआउट का। जैसे आप इस पर क्लिक करते हुए क्रोमा की वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक इंटेंसिटी वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इसे इंक्रीज ऐसे कर देना है। आप देख सकते हो ग्रीन बैकग्राउंड हट चुका है। साइन पर क्लिक करेंगे और इसे बीच में अच्छे से ले जाकर प्लेस कर देंगे। तो मैं अच्छे से इसे बीच में प्लेस कर लूँगा, तो आप भी इसी तरह से प्लेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने दोनों टेक्स्ट को और जो वीडियो क्लिप है अच्छे से प्लेस कर दिया है। अब नीचे हम अपने चैनल का नाम लिखने वाले हैं, तो फिर से हम टेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और मैं अपने चैनल का नाम लिख लूँगा। तो यहाँ पर मैंने अपने चैनल का नाम लिख लिया है, इसे ले आकर नीचे प्लेस कर देंगे। यहाँ पर हम इसे प्लेस कर देंगे। यहाँ पर आप सामने देख सकते हो बीच में अच्छे से प्लेस कर लेंगे और इसका जो ड्यूरेशन टाइम है इसे हम वीडियो के एंड तक ऐसे लेकर चले जाएंगे। तो यहाँ पर मैं इसे लेकर आ गया हूँ। दोस्तों अब यहाँ पर हम माउथ वाला वीडियो क्लिप ऐड करने वाले हैं, तो फिर से मैं ओवरले पर क्लिक करूंगा और उस ग्रीन बैकग्राउंड वाले वीडियो क्लिप को सिलेक्ट कर लूंगा। तो सामने आप देख सकते हो माउथ वाली जो हमारी वीडियो क्लिप है ऐड हो चुकी है। इसका हम ग्रीन बैकग्राउंड रिमूव करेंगे। फिर हमको चले जाना कटआउट पर और यहाँ पर क्रोमा की और इसका जो हम ग्रीन बैकग्राउंड है उसे रिमूव कर देंगे। तो हमारा ग्रीन बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है। इसका साइज थोड़ा सा हम इंक्रीज करेंगे और अच्छे से यहाँ पर प्लेस कर देंगे। अब यहाँ पर आप सिंपल सा वॉइस ओवर कर सकते हो, जैसे कि बता सकते हो फ़ोन का आविष्कार उन्नीस सौ तिहत्तर में हुआ था। तो यहाँ पर नीचे आपको टेक्स्ट फिर से लिख लेना है उन्नीस सौ तिहत्तर। तो मैं फिर से टेक्स्ट उन्नीस सौ तिहत्तर लिख लूँगा। तो यहाँ पर मैं फिर उन्नीस सौ तिहत्तर, आप वॉइस के साथ यहाँ पर टेक्स्ट को ऐड करना, जैसे आप वॉइस ओवर करते हो। तो उन्नीस सौ तिहत्तर मैंने ऐड कर दिया है। फिर से स्टाइल पर जाएंगे, आप यहाँ से कोई भी स्टाइल सिलेक्ट कर सकते हो।
तो यहाँ पर हम साइन पर क्लिक करेंगे, आपकी मर्जी। यहाँ पर आपको बहुत सारे स्टाइल देखने के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ पर हम उन्नीस सौ तिहत्तर को ऐड कर दिए हैं। तो सामने आप देख सकते हो, आप एनिमेशन भी ऐड कर सकते हो, मतलब कि अभी आपको एनिमेशन भी दिखाते हैं, बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर एनिमेशन भी आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। तो कुछ आपको इस तरह एनिमेशन देखने के लिए मिल जाते हैं। सामने आप देख सकते हो कुछ इस तरह जो टाइपिंग होगा टेक्स्ट का, तो यहाँ पर हम साइन पर क्लिक कर देंगे। ऐसे ही आप लैपटॉप वाले में भी कर सकते हो, लैपटॉप की खोज कब हुई थी। अब हम बात कर लेते हैं, ऊपर आपको पॉइंट लिखना होता है, जैसे जीरो पॉइंट वन पॉइंट, तो फिर से टेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर हम जीरो ऐड कर देंगे, जीरो टैप कर देंगे और इसे ऊपर अच्छे से यहाँ पर प्लेस कर देना है। तो ऐसे आप कर सकते हो, ऐसे आप लैपटॉप के भी ऊपर ऐसे प्लेस कर सकते हो वन पॉइंट टू पॉइंट। और माउथ जैसे ही आपका यहाँ पर जो फ़ोन वाला जो स्पीच आपकी ख़त्म होती है तो यहाँ से आप माउथ वाला जो क्लिप है उसे कट कर लेना। तो मैं आपको कट करके भी दिखाता देता हूँ। तो यहाँ से मैं बैक जाऊँगा और जो हमारा माउथ वाला वीडियो क्लिप है तो यहाँ से हम थोड़ा सा इसे डुप्लीकेट कर लेंगे। तो यहाँ से कट नहीं करना है, हम डुप्लीकेट कर लेने वाले हैं। तो यहाँ से आपको साइड में कॉपी वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, कॉपी कर लेना है। तो कॉपी ये वाला नीचे आपको क्लिक करना है कॉपी वाले क्लिप पर और इसे यहाँ पर कर देना है, क्योंकि अब लैपटॉप की जो बारी आने वाली है। तो यहाँ से थोड़ा सा हम स्पेस देंगे, मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। तो कुछ इस तरह हमारी वीडियो बन के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर लैपटॉप बोल रहा है। तो इस तरह आप अपने वीडियोस को ईजिली क्रिएट कर सकते हो। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो यार कमेंट कर सकते हो। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको अपने वॉइस को रिकॉर्ड करने के लिए नीचे ऑडियो वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, साइड में आपको रिकॉर्डिंग वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, आपका जो वॉइस है वो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। एक बात आपसे पूछना था, आप ये मैं वीडियो जो स्क्रीन टेढ़ी करके रोटेट करके बनाता हूँ, क्या आप सीधी स्क्रीन देखना चाहते हो या रोटेट मतलब टेढ़ी वाली? कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। फिलहाल इस आने वाले ऐड को देख कर जाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।